दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने youtube channel Educated Bharat में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं विविध या micellaneous से रिलेटेड टॉप थर्टी क्वेश्चंस। देखिए, micellaneous जो होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम के लिए, क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज तो हम सिर्फ टॉप थर्टी क्वेश्चंस कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी हम micellaneous से बहुत सारे क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? एलोरा, शक, महाबलीपुरम, राष्ट्रकूट, मीनाक्षी मंदिर, पल्लव, खजुराहो, चंदेल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। देखिए, जो खजुराहो मंदिर है इसका निर्माण चंदेलों के द्वारा कराया गया है। ये कहाँ स्थित है खजुराहो मंदिर? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश में, आपको ये भी याद रखना है। अब देखिए बाकी भी हम देख लेते हैं। तो देखिए जो एलोरा है इसका निर्माण कराया गया है राष्ट्रकूटों के द्वारा। किसके द्वारा कराया गया है? राष्ट्रकूटों के द्वारा इसका निर्माण कराया गया है। महाबलीपुरम का निर्माण पल्लव राजाओं के द्वारा कराया गया है, जबकि जो मीनाक्षी मंदिर है इसका निर्माण पांड्यन राजा कुलशेखर के द्वारा कराया गया है। ठीक है, तो आपको ये भी याद रखना है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, लखनऊ में स्थित है बड़ा इमामबाड़ा। ये भी पूछा जाता है। देखिए लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा को भूल भुलैया के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपने लखनऊ की भूल भुलैया के बारे में सुना होगा तो वो बड़ा इमामबाड़ा को ही कहा जाता है। अब इसका निर्माण किसने कराया है? तो देखिए अवध के नवाब थे जिनका नाम था आसफ उद्दौरानी। आसफ उद्दौरानी के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। अब कब कराया गया था? तो 1784 में इसका निर्माण करवाया गया था। चलिए नेक्स्ट, किस राजपूत शासक ने जिच ए मोहम्मद शाही नामक आंकड़ों का समूह बनाना जिससे लोग खगोल संबंधी अवलोकन कर सकें, किसने बनवाया था ये जिच ए मोहम्मद शाही, ये पूछा गया है। तो चलिए इसका सही आंसर देख लेते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सवाई जयसिंह के द्वारा बनाया गया था जिच ए मोहम्मद शाही। देखिए ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अब ये कब बनाया गया? तो 1725 में बनवाया गया था। ये किसके द्वारा? सवाई जयसिंह के द्वारा। अब इसका नाम जिच ए मोहम्मद शाही क्यों रखा गया? क्योंकि उस टाइम पे जो बादशाह था वो था मोहम्मद शाह, और उसी के नाम पर इसका नाम जिच ए मोहम्मद शाही रखा गया था। नेक्स्ट, हवा महल कहाँ अवस्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, जयपुर में अवस्थित है हवा महल। देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। अब इसका निर्माण किसने कराया है? तो सवाई प्रताप सिंह के द्वारा इसका निर्माण कराया गया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है सवाई प्रताप सिंह का नाम भी, क्योंकि इनके द्वारा ही हवा महल का स्थापना करवाई गई है। चलिए नेक्स्ट, प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किससे संबंधित है? देखिए बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है और बड़े से बड़े एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी, महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। ठीक है, तो आपको याद रखना है, अगर चेतक के बारे में आपसे पूछा जाए कि ये किससे संबंधित है तो ये संबंधित है महाराणा प्रताप से। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली में खगोलीय वेधशाला जिसे जंतर मंतर कहते हैं बनवाई थी? आप देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, चार ऑप्शन है यहाँ पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, जयसिंह द्वितीय के द्वारा दिल्ली में खगोलीय वेधशाला जिसे हम जंतर मंतर के नाम से जानते हैं वो बनवाई गई थी। अब ये कब बनवाई गई थी? तो 1724 में बनवाई गई थी ये जयसिंह द्वितीय के द्वारा। ठीक है, इन्होंने टोटल चार जगह पर जंतर मंतर की स्थापना करवाई थी। अब कौन सी चार जगह है ये? तो पहला तो है जयपुर, ठीक है जयपुर, उसके बाद है उज्जैन, एक इनने उज्जैन में करवाई है, एक मथुरा में करवाई है और एक वाराणसी। तो ये चार जगह है, जयपुर, उज्जैन, मथुरा और वाराणसी, जहां पर इन्होंने जंतर मंतर यानी कि खगोलीय वेधशाला की स्थापना करवाई है। नेक्स्ट, गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, दतिया में। देखिए जो दतिया है वो मध्य प्रदेश का एक जिला है और वहीं पर स्थित है गोविंद महल। तो इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाना जाता है? सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, भास्कर। ठीक है, जो भास्कर थे वो बीजगणित या अलजेब्रा के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। ठीक है, आपको ये याद रखना है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? कौन सा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? सितार, तबला, सरोद या वीणा? तो सही आंसर हो जाएगा डी, वीणा। देखिए अगर ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो सही आंसर क्या हो जाएगा? वीणा, जो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट, कौन से बृहत मंदिर के प्रारंभिक अभिकल्पना तथा निर्माण सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल के दौरान हुआ? इसका क्या सही आंसर हो जाएगा? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, अंकोर वाट मंदिर। ठीक है, इसका जो निर्माण स्टार्ट हुआ था वो सूर्यवर्मन द्वितीय के राज्यकाल के दौरान स्टार्ट हुआ था। अभी अंकोर वाट मंदिर स्थित कहाँ है? तो ये स्थित है कंबोडिया में। देखिए कई बार ये पूछा जाता है कि ये कहाँ पर है, तो कहाँ पर है? कंबोडिया में है। ठीक है, आपको याद रखना है ये कौन से भगवान को समर्पित है, तो ये विष्णु जी को समर्पित मंदिर है। इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? विक्रमशिला मठ उत्तर प्रदेश, हेमकुंड गुरुद्वारा हिमाचल प्रदेश, उदयगिरी गुफाएं महाराष्ट्र या अमरावती बौद्ध स्तूप आंध्र प्रदेश। इसमें से एक सही है तो सही आंसर हो जाएगा डी, अमरावती बौद्ध स्तूप जो है वो आंध्र प्रदेश में ही स्थित है। ठीक है, अब, अब जो बाकी के ऑप्शन है वो भी हम देख लेते हैं कि सही सही कहाँ पर अवस्थित हैं, क्योंकि हो सकता है कि इनमें से कुछ पूछ लिया जाए। तो सबसे पहले है विक्रमशिला मठ, तो देखिए कहाँ पर है, ये स्थित है बिहार में, बिहार के भागलपुर जिले में स्थित है विक्रमशिला मठ, जो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। इसके बाद आता है हेमकुंड गुरुद्वारा, ये गुरुद्वारा जो है ये भी बहुत प्रसिद्ध है, ये स्थित है उत्तराखंड में। ठीक है, कहाँ पर है ये? उत्तराखंड में है, ये हिमाचल प्रदेश में नहीं है। और उसके बाद आता है उदयगिरी की गुफाएं, ये महाराष्ट्र में ना होकर ये स्थित है मध्य प्रदेश में। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट, सूर्य मंदिर स्थित है पुरी में, खजुराहो में, कोणार्क में या गया में? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर है सी, कोणार्क में स्थित है सूर्य मंदिर। देखिए जी, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है और इसका आंसर बहुत बेसिक है कि कोणार्क में स्थित है। इसे आपको गूगल भी करना चाहिए, देखना भी चाहिए, बहुत बहुत अच्छा मंदिर है, इसके बारे में पढ़ना भी चाहिए, बहुत ज़्यादा अच्छी इसके बारे में सीख मिलती है। नेक्स्ट, पृथ्वीराज विजय का लेख लेखक कौन था? पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन था? तो ए बी सी डी में से क्या सही आंसर हो जाएगा? सही आंसर होगा सी, जैनक। देखिए जो पृथ्वीराज विजय, ये जो एक लिखा गया है, किसके बारे में लिखा गया है, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। तो ये लिखा गया है पृथ्वीराज तृतीय के बारे में। ठीक है, इसमें हमें जो जानकारी मिलती है वो किसके बारे में है? तो पृथ्वीराज तृतीय के बारे में पृथ्वीराज विजय में हमें जानकारी मिलती है। और ये जैनक के द्वारा, जो एक कश्मीरी पंडित थे, उनके द्वारा लिखी गई है। और देखिए ये एक संस्कृत ग्रंथ है। ठीक है, अगर पूछा जाए कि पृथ्वीराज विजय क्या है, कौन सी भाषा में है, तो ये एक संस्कृत ग्रंथ है। नेक्स्ट, नागर, द्राविड़ और बेसर है, तो बताना है कि क्या है ये, तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, भारतीय मंदिर वास्तु की तीन प्रमुख शैलियाँ हैं, नागर शैली, द्रविड़ शैली और बेसर शैली। देखिए जो नागर शैली है ये उत्तर भारत में, इससे इसके द्वारा जो मंदिर का निर्माण किया गया है वो उत्तर भारत में किया गया है। द्रविड़ शैली के जो मंदिर हैं वो हमें दक्षिण भारत में देखने को मिलते हैं। ठीक है, नागर शैली उत्तर भारत में और द्रविड़ शैली दक्षिण भारत में। और ये जो बेसर शैली है, देखिए ये जो है ये इन दोनों का मिक्स है, मतलब इन दोनों को मिला के जो बनाई गई है उसे ही हम बेसर शैली के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये मंदिर वास्तु की तीन प्रमुख शैलियाँ हैं। नेक्स्ट, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मैगस्थनीज ने सबसे पहले। देखिए जो मैगस्थनीज है वो किसके टाइम पर आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर मैगस्थनीज आया था। चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर यह आया था, ये भी पूछा जाता है। इस, इनके द्वारा लिखी गई एक बुक है जिसका नाम क्या है? इंडिका, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और इनकी जो बुक है इंडिका, उसमें पाटलिपुत्र के बारे में और चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बहुत सारी जानकारी दी गई है। नेक्स्ट, प्राचीन भारत में निम्न में से कौन सा विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था? तक्षशिला, विक्रमशिला, नालंदा या कौशाम्बी? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर हो जाएगा डी, कौशाम्बी। देखिए प्राचीन भारत में क्या था? विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था कौन सा? कौशाम्बी। जबकि तक्षशिला, विक्रमशिला, नालंदा यहाँ सभी पर विद्या मिलती थी, मतलब विद्या अध्ययन के लिए ये सारे जाने जाते थे। नेक्स्ट, शून्य की खोज किसने की? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर है बी, आर्यभट्ट के द्वारा शून्य की खोज की गई है। ठीक है, बार बार कहा जाता है कि भारत की देन है शून्य या जीरो, और ये किसने दिया है? तो ये दिया है आर्यभट्ट ने। ये आपको बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है। नेक्स्ट, किस पुस्तक का पंद्रह भारतीय और चालीस विदेशी भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा चारों में से? तो इसका सही आंसर है सी, पंचतंत्र। देखिए जो पंचतंत्र है ये विष्णु शर्मा जी के द्वारा लिखी गई है, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, आपको याद रखना है किसके द्वारा लिखी गई है, तो विष्णु शर्मा जी के द्वारा लिखी गई है। और ये वो बुक है जिसका पंद्रह भारतीय और चालीस विदेशी भाषाओं में अनुवाद किया गया है। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? सी, पंचतंत्र। नेक्स्ट, न्यूमिस्मेटिक क्या है? आपको ये बताना है न्यूमिस्मेटिक्स क्या है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, सिक्कों व धातुओं का अध्ययन न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए एग्जाम में एक ना एक ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि ये स्टडी किससे रिलेटेड है, या एक नाम दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि कौन सा अध्ययन इससे रिलेटेड है, तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि न्यूमिस्मेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है, तो सिक्कों व धातुओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट, हितोपदेश के लेखक हैं बाणभट्ट, भवभूति, नारायण पंडित या विष्णु शर्मा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, नारायण पंडित के द्वारा हितोपदेश लिखा गया है। नेक्स्ट, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की? देखिए जो भी ग्रंथ होता है, बुक होती है, पुस्तक होती है, बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, हर एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन इससे रिलेटेड मिल जाते हैं। और ये हमें कहाँ से मिलते हैं? विविध या micellaneous से ही मिलते हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, भरत मुनि के द्वारा रचना की गई है नाट्य शास्त्र की। नेक्स्ट, कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? रवि कीर्ति, पुलकेशिन द्वितीय, भवभूति, कन्नौज के यशोवर्मन, हरिषेण, हर्ष, दंडी, नरसिंह वर्मन। तो इसका देखिए सही आंसर हो जाएगा सी। ये जो हरिषेण है ये हर्ष के दरबार में नहीं थे। सबसे पहले तो जो हरिषेण थे वो क्या थे? तो वो कवि और मंत्री थे। तो किसके दरबार में मंत्री थे ये, हमें ये ये याद रखना है। तो ये थे समुद्रगुप्त। आपने गुप्त राजा के बारे में पढ़ा होगा, समुद्रगुप्त, जिसे हम भारत का नेपोलियन भी कहते हैं। तो इनके ही दरबार में रहते थे कौन? हरिषेण, जो कवि भी थे और इनके दरबार में मंत्री भी थे। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? हरिषेण हर्ष। ठीक है, नेक्स्ट, शक संवत प्रारंभ हुआ, ए बी सी डी में से क्या सही होगा? तो सही आंसर हो जाएगा बी, अठहत्तर ईस्वी में शक संवत प्रारंभ हुआ था। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए भी है क्योंकि जो हमारा भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है वो शक संवत पर ही आधारित है। तो इसलिए बार बार देखिए जितने भी संवत है, विक्रम संवत या हिजरी संवत या शक संवत, सभी के बारे में पूछा जाता है बार बार। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? शक संवत है, इसीलिए है क्योंकि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर इस पर आधारित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसकी चालकोलिथिक एज कहा जा, किसको चालकोलिथिक एज कहा जाता है? पूरा पाषाण युग, नव पाषाण युग, ताम्र पाषाण युग या लौह युग? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, जो ताम्र पाषाण युग है उसे ही चारकोलिथिक एज कहा जाता है। देखिए as it is as it is question आ चुका है एक एग्जाम में, ऐसा ही मैंने देखा है, तो इसलिए प्लीज़ आप इसको ज़रूर याद रखिए क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, स्वप्नवासवदत्ता के लेखक हैं कालिदास, भास, भवभूति या राजशेखर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, भास के द्वारा स्वप्नवासवदत्ता लिखा गया है। ठीक है, ये देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये क्या है? ये एक संस्कृत नाटक है जिसमें वासवदत्ता के सपने के बारे में बताया गया है। किसके द्वारा लिखित है ये? तो भास के द्वारा लिखित है। नेक्स्ट, नालंदा विश्वविद्यालय किस लिए विश्व प्रसिद्ध था? चिकित्सा विज्ञान, तर्कशास्त्र, बौद्ध धर्म दर्शन या रसायन विज्ञान? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, बौद्ध धर्म दर्शन के लिए नालंदा विश्वविद्यालय विश्व प्रसिद्ध था। नेक्स्ट, उस स्रोत का नाम बतलाएं जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मिलिंद पनोह जो है ये प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है। एज इट इज क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी ज़रूर याद रखिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज है जावा मनुष्य, क्रो-मैग्नन मनुष्य, नियंडरथाल मनुष्य या पैकिंग मानुस। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, क्रो-मैग्नन मनुष्य आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज है। तो इसे आपको बहुत अच्छे तरीके से याद रखना है। नेक्स्ट, आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप है खरोष्ठी, ब्राह्मी, प्राकृत या पाली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ब्राह्मी। देखिए जो ब्राह्मी लिपि है वही आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि देवनागरी लिपि हम यूज़ करते हैं और उसी का प्राचीन रूप कई बार पूछा जाता है। ठीक है, तो इसलिए आपको ब्राह्मी याद रखना है। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है ये, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था चावल, गेहूं और जौ, ज्वार या बाजरा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, गेहूं और जौ जो मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज थे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए कई बार बेसिक क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमें एग्जाम में नहीं बनते, इसलिए हमें बेसिक क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे तरीके से याद करके जाना होता है। यहीं पे दोस्तों हमारे थर्टी क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। आशा करती हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thank you.